रिसेंटली इस महीने एक न्यूज़ रहा है कि NIXI के कुछ नए internet exchange पॉइंट्स हैं जो हाल ही में खोले गए हैं। सो, यहाँ बात करने वाले हैं NIXI क्या है पहले तो, और दूसरा ये internet exchange पॉइंट कहाँ पर स्थापित किए गए हैं और इनसे किस तरह के फ़ायदे हैं। ये सारा का सारा टॉपिक अभी हाल ही में इसी मंथ में करंट अफेयर्स में रहा है, जिसको लेकर मैं आप डॉक्टर Ravi Agrahari आप सबका Unacademy के ऑनलाइन platform में हार्दिक स्वागत करता हूं। मैंने आईआईटी दिल्ली से पीएचडी की डिग्री ली है। मेरी एक संस्था है पूर्वांचल इसके नाम से, जहां मैं आपको फेस टू फेस क्लासेस देता हूं। मेरी दो पुस्तकें आती हैं जो मैकग्रा हिल पर प्रकाशित होती हैं। The one is on science and tech and second is on environment book, जो आपको पढ़ना काफ़ी आवश्यक है अगर आप सीरियस एस्पिरेंट है तो। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है जहाँ पर आपको मेरी सारी की सारी क्लासेस के पीडीएफ मिल जाते हैं और Unacademy प्रोफाइल पर आपको मेरी Unacademy की सारी क्लासेस, चाहे आप लाइव प्लस पर या स्पेशल क्लासेस फ्री देखना चाहते हैं, आप मुझे यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। मेरा कोड RAVIUPSC है। जब भी आप किसी कोर्स को ज्वाइन करते हैं, RAVIUPSC कोड को यूज़ करने पे आपको फीस में अतिरिक्त डिस्काउंट दे दिया जाता है। इंडिया के बेस्ट एजुकेटर UPSC CSE की जो क्लासेस लेते हैं वो आपको Unacademy पर क्लास लेते हुए, लाइव लेसन लेते हुए मिल जाएंगे। आपसे के लिए अच्छा ऑप्शन है, आप यहाँ ज्वाइन कर अपना समय बचा सकते हैं। UPSC CSE के नोट्स अब अपडेटेड हैं, जो आपको नए नोट्स मटेरियल्स आपको दिए जाते हैं जब आप प्लस या आइकॉनिक Subscription ज्वाइन करते हैं। आप पूरे माइंड मैप, टाइमलाइन, सब कुछ PYQs के साथ आपको ये पूरा कंपाइलेशन दिया जाता है। Unacademy पर आपको एक अच्छा ऑप्शन दिया जाता है, अगर दो साल या उसके ऊपर के Subscription को लेते हैं तो आपकी प्रिपरेशन में जिस तरह की अगर और ज़रूरत होती है तो आपको फ्री एक्स्ट्रा एक्सटेंशन भी दिए जाते हैं। अभी आपको इसमें बीस प्रतिशत तक छूट भी जा रही है फीस में, इसे यूज़ करें RAVIUPSC कोड को ज्वाइन करने पर। RAVIUPSC कोड को यूज़ करने पर आपको चौबीस जुलाई को ठीक ग्यारह बजे एक कॉम्बैट भी ज्वाइन करना है, जहां पर आपको अच्छे खासे स्कॉलरशिप को भी ज्वाइन करने का मौका मिलता है। साठ मिनट में पचास प्रश्न लेकर हम आपके सामने होंगे जो आपको करने होंगे। सो आइए बात करते हैं science and tech में हम NIXI को लेकर एक्चुअल में न्यूज़ क्या आया है। हाल ही में ये न्यूज़ जो है इसी महीने जुलाई की दस जुलाई दो हज़ार बाईस को ये समाचार आया कि वेस्ट बंगाल के दुर्गापुर और बर्धमान, दुर्गापुर और बर्धमान डिस्ट्रिक्ट, इन जगहों पर दो नए internet exchange पॉइंट जो है NIXI द्वारा स्थापित किए जा रहे हैं। सो ये एक NIXI द्वारा जो एक्सचेंज पॉइंट है उसको स्थापित क्यों किया गया, कौन सी जगहों में किया गया, इसके पीछे क्या कारण रहे हैं, इन सब के बारे में हम लोग इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। देखिए, एक्चुअल में अगर आपको बताऊं तो भारत में फिलहाल डिजिटल इंडिया को लेकर हमारे जो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं लगातार प्रमोट करते रहे। उन्होंने बार बार बोला है कि डिजिटल इंडिया विजन को हमें पहुंचाना है, इसको सुरक्षित रखना है। यहाँ आपको सबसे पहले ज़रूरी होता है डिजिटल इंडिया मिशन को पहुंचाने के लिए कि आपके पास इंटरनेट एक्सेस होना चाहिए, और इंटरनेट भी जो होना चाहिए आपके पास पूरी तरह से सुरक्षित तरीके से होना चाहिए। ये पूरा का पूरा जो प्रोजेक्ट है, जो प्रोग्राम है, खासतौर से बताऊं मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का विजन है एक हज़ार दिन के अंतर्गत ये पूरे के पूरे डिजिटल इंडिया इन चीज़ों को करने का। तो देखते हैं दोस्त internet exchange पॉइंट और इन चीज़ों को कैसे हमारे डिजिटल इंडिया विजन और किस तरीके से ministry of electronic information technology चीज़ों को पूरा करता है। फिलहाल काफ़ी हद तक हमने यहाँ पे सफलता ले ली और आप सब जानते हैं कि फाइव जी भी अब लॉन्च होने को तैयार है। बहुत ही जल्दी मैं आप सबको सबके साथ एक वीडियो फाइव जी पर भी फिर बताने वाला हूँ, लेकिन इस बार जो वीडियो होगा वो नए अपडेट्स के साथ होगा।
इंटरनेट आज हम सबकी जीवन में पूरी तरह से आ चुका है। इवन आपको बोलूँ तो जितनी भी तरह की इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं, आप शेयर मार्केट देख लीजिए, आप अमेजॉन अमेजॉन देख लीजिए या फ्लिपकार्ट देख लीजिए, कहीं भी आप कहीं ना कहीं ऑनलाइन इंटरनेट सर्विसेज का उपयोग लगातार अपने दैनिक जीवन में कर रहे हैं। यहाँ पर आपको बताऊँ तो इसकी जो सर्विसेज हैं जो आपको दी जा रही हैं, इसके सर्विसेज के जो होस्ट हैं जिनके द्वारा आपको सर्विसेज मिलता है, यहाँ पर सरकारी तंत्र और प्राइवेट तंत्र दोनों ही हैं जो आपको इस तरह के सर्विसेज दे रहे हैं। internet exchange वगैरह एक पूरी तरह से NIXI की बात करेंगे तो बताऊंगा ये आपको काफ़ी हद तक काफ़ी अच्छी सुविधा देने की बात कर रहे हैं, उसको इम्प्रूव करने की बात कर रहे हैं, इंटरनेट को और ज़्यादा एनहांस करने की बात कर रहे हैं, जिससे हम ब्रॉडबैंड की सुविधा को काफ़ी अच्छे तरीके से ले सकें। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो वेस्ट बंगाल में ये जो internet exchange की जो बात हुई है, यहाँ पर जो डिजिटल नागरिकों की बात हो रही है, यहाँ पर डिजिटल नागरिक जैसा शब्द यूज में लाया गया है, जहाँ पर पूरी तरह से कोशिश यही करनी है कि इंटरनेट को और बेहतरीन तरीके से इन एरियाज में देने की भरपूर कोशिश करनी है। यहाँ पर आपको बताऊं तो इससे जो अगल बगल के लोग भी होते हैं, अगल बगल नेबरिंग रीजन्स भी जो होते हैं, इनसे काफ़ी हद तक बेनिफिशियल होते हैं। यहाँ पर पूरी तरह से आपको ब्रॉडबैंड सर्विसेज दी जाएगी। आपको पता होना चाहिए ब्रॉडबैंड सर्विसेज की शुरुआत भारत में सबसे पहले जो ब्रॉडबैंड पॉलिसी बनाई गई 2004 में बनाई गई। 2004 में भारत ने सबसे पहले इस देश में ब्रॉडबैंड पॉलिसी लाई गई। आपको सोचिए ब्रॉडबैंड पॉलिसी 2004 में क्या रही होगी। ये दे, ये देश ने पहली बार ब्रॉडबैंड पॉलिसी की शुरुआत ही, ब्रॉडबैंड नीति की शुरुआत थी। आपको मैं बता दूं फिलहाल आज आपके लिए बहुत ही शॉकिंग होगा, उस समय 256 kbps की इंटरनेट स्पीड को ब्रॉडबैंड कहा जाता था। अब आप सोचेंगे सर 256 kbps तो ये इंटरनेट सेवा जो होगी बहुत ही ज़्यादा पेनफुल स्लो रहा होगा, डेफिनेटली काफ़ी दर्दनाक था, कह सकते हैं इंटरनेट काफ़ी स्लो था, बट स्टिल आपको बताऊं 2004 के लिए बहुत बड़ी बात थी। ओके, और आज करते करते आपको बताऊं, मुझे अभी भी याद है जब 2010 या 11 की बात हो रही थी, ओके 10-11 की बात है, टू जी स्पेक्ट्रम घोटाला उस तरह की बात हो रही थी, उस समय तकरीबन 2 एमबीपीएस तक हम लोगों ने ब्रॉडबैंड स्पीड को बोलना शुरू कर दिया था। आज लगभग लगभग 100 एमबीपीएस तो एक नॉर्मल स्पीड है ब्रॉडबैंड की जो हम प्रयोग में ला रहे हैं। इसके पीछे सीधा का सीधा कारण है दोस्त, समय के साथ साथ नए आर एन डीज हुए, रिसर्च एंड डेवलपमेंट हुए, नई तकनीकियाँ लाई गई, नए स्पेक्ट्रम्स लाए गए, नई नई बैंडविड्थ हुए, और इनके बेसिस पर आज देखिए आज हम कहाँ पहुँच गए। हंड्रेड एमबीपीएस तो एक आम बात हो गई है। और अब यहाँ पर सर्विसेज और चीज़ों को और बेटर करने के लिए NIXI जो भारत की अपनी एजेंसी है किस तरीके से काम करती है, इसको लिए भी मैं आपको यहाँ पर चर्चा किए चलता हूँ। आपको बताऊँ कि ये जो नए IXPs हैं, जो नए IXPs जो खोले गए हैं, इनमें सबसे बड़ा फ़ायदा जो है वो एक बताऊँ तो हर तरीके के सेक्टर को होगा। इनमें आपको health sector, education sector, agriculture sector, नए स्टार्टअप अगर करने हैं, है ना, medium small small medium micro enterprises जो हैं, इसके अलावा बिजनेस वर्टिकल, इन सबको पूरी तरह से इस IXP के नए IXP के फ़ायदा होने वाले हैं।
इनमें काफ़ी हद तक हम सिटीजन्स को और ज़्यादा बढ़ाएंगे, उनको और ज़्यादा सुविधाएं देने की कोशिश करेंगे और गवर्नमेंट से जो जिस तरह के फ़ायदे उनको मिलते हैं वहाँ तक उनको पहुँचाने की कोशिश करेंगे, जिससे जो मानव है उसके जीवन में काफ़ी हद तक सुधार हो सकेगा। किस तरीके से क्या काम करता है NIXI, आपको लिए चलता हूँ मैं NIXI के बारे में। तो एक्सचेंज के बारे में आप ध्यान रखें, NIXI जिसका पूरा नाम है national internet exchange of India. Bharat में जैसे आप डॉट इन की बात करते हैं तो ये डॉट इन के अंदर जो आप रजिस्टर्ड करते हैं या सारे के सारे जो आप अपने आईडी वगैरह बनाते हैं, सब कुछ वो भारत के अंदर वो national internet exchange of India के अंतर्गत आता है। आप जानते होंगे डॉट इन, एक डॉट कॉम होता है, एक डॉट इन होता है। याद रखिएगा इन जो है वो इंडिया का अपना इंट्रानेट सर्विस है, आपका इंट्रानेट है जिसके अंदर आप अपने सर्विसेज, अपनी सुविधाओं को देते हैं। NIXI एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। सेक्शन 8 के अंतर्गत एक कंपनी एक्ट के अंतर्गत 2013 के अंदर स्थापित किया गया। ये रजिस्टर्ड हुआ है एट नाइनटीन्थ जून 2003 को। NIXI जो है वो पूरी तरह से इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स की तरह एक तरह से काम करता है। ये पूरी तरह से आपको जो भी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स है, है ना, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स के थ्रू आपको जोड़ने की कोशिश करता है, जिससे आपके जो डोमेस्टिक ट्रैफिक होते हैं हमारे इस देश के अंतर्गत उनको काफ़ी हद तक सुविधा दी जाए। क्योंकि जो यूएस या अब्रॉड या बाहर के जो सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, आईएसपी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स, ये आपको काफ़ी महंगे पड़ते हैं, टाइम टेकिंग भी पड़ते हैं। सबसे बड़ी दिक्कत क्या होती है कि अगर आपके इन्फॉर्मेशन अगर अमेरिका में सेफ हैं तो अमेरिका तक जाना इंटरनेट के द्वारा सूचना को और फिर वहाँ से सर्वर से लेकर आना, उसमें काफ़ी डिले होता है, जिसको हम लेटेंसी कहते हैं। अगर आप भारत के अंदर ही इस तरह की सुविधाएं आप देने लगेंगे तो लेटेंसी यानी जो सिग्नल जाना और उसके बीच आने में जो देरी होती है उस वो, वो काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। क्योंकि यहाँ पर हम काफ़ी हद तक करने वाले क्या हैं, NIXI के माध्यम से पूरी तरह से भरपूर कोशिश यही करनी थी कि हम यहाँ पर जो सर्विसेज दे रहे हैं उसकी लेटेंसी को कम करें और बैंडविड्थ जो है, बैंडविड्थ जो है कि जो चार्जेस हैं, जैसे इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स वगैरह के द्वारा जब हम सर्विसेज यूज़ करते हैं तो उसके लिए हम उनको पे करते हैं। क्योंकि आप मुझे बताइए, अगर आप किसी जगह से सर्विस को लेकर अपने कंप्यूटर पर डाउनलोड करते हैं तो उसके बदले क्या लेता है, वो डेटा लेता है, ठीक है। और यहीं पर अगर डेटा ऐसा करते हैं कि डेटा वो कम से कम ले तो आपके पास इंटरनेट काफ़ी हद तक बचेगा। तो यहाँ पर NIXI का पूरा का पूरा जो कंसेप्ट है, इंटरनेशनल बैंडविड्थ से वो आप बचाना है और अपने देश के हिसाब से, अपने बैंडविड्थ के हिसाब से आप, आपको ज़्यादा से ज़्यादा कार्यों को प्रयोग में लाना है। NIXI एक पूरी तरह से न्यूट्रल बेसिस पर काम करता है, ये किसी के लिए बायस नहीं है, आपको पूरी तरह से बताता हूँ। और काफ़ी हद तक आपको बताऊँ, आपको, आपको ये, ये फ्री डोमेन्स वगैरह भी देता है अगर आपको कोई डोमेन नेम रजिस्टर कराना है और इसके, अ, किसमें, किसी इंडियन लोकल लैंग्वेज के अंतर्गत। याद रखिएगा, अगर आपको किसी लोकल लैंग्वेज के अंतर्गत किसी डोमेन को बनाना है तो उसकी भी रजिस्टर करने को आपको इन्फॉर्मेशन देता है। तो आजकल ये भी चीज़ें हैं जो डोमेन वगैरह की शुरुआत भी NIXI कर रहा है। अब बात करते हैं जो नए IXP बन रहे हैं, असल में IXP होते क्या हैं। IXP का पूरा नाम है internet exchange पॉइंट। फिर से बोलता हूँ, IXP का पूरा नाम होता है internet exchange पॉइंट। क्या है ये internet exchange पॉइंट? एक्चुअल में क्या होता है internet exchange पॉइंट? ये वो होते हैं जिनके माध्यम से जो इंटरनेट जो इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनीज है, जो इंटरनेट जैसी सुविधाएं आपको देती है, जैसे कि इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर और कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क जो होते हैं, इनको जोड़ने का काम करता है internet exchange पॉइंट।
इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर जहाँ पे इंटरनेट सर्विसेज होती हैं और कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क जहाँ जहाँ के माध्यम से आप कंटेंट को डिलीवर करते हैं। इन दोनों को जोड़ने का काम, जैसे मान लीजिए कि मैं इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर हूँ, जैसे मान लीजिए आप जियो का लेते हैं या एयरटेल का लेते हैं, उनके माध्यम से आप किसी जगह पर जाकर कंटेंट की डिलीवरी करते हैं, उसके बदले आप आप उन, उनका क्या खर्च करते हैं, डेटा खर्च करते हैं। यहाँ पर जो नेटवर्क और जो चीज़ें होती हैं वो डिफरेंट नेटवर्क्स की मदद से यहाँ पर प्रयोग में लाई जाती हैं। ओके, ये भी आप देखेंगे डिफरेंट नेटवर्क की मदद से प्रयोग में लाई जाती हैं। एक चीज़ और सबसे ज़्यादा फायदा क्या होता है, अगर आप IXP लोकेशन अपने अगल बगल रखते हैं तो, अपने अगल बगल अपने अंदर राष्ट्र के अंदर रखते हैं तो इसमें आपको सबसे बड़ा फायदा क्या होता है कि सबसे बड़ी चीज़ आपको क्या होती है कि जो पाथ होता है, जितनी दूरी तक सिग्नल जाकर फिर आता है, वो काफ़ी हद तक कम हो जाता है। ओके, अब मान लीजिए कोई सर्वर है जो आपको आपको इंडिया में नहीं है, वो इंडिया के बाहर है, तो पहले वो इन्फॉर्मेशन वहाँ तक जाएगा, जैसे अमेरिका में है मान लीजिए अमेजॉन का, तो अमेजॉन के लिए पहले वहाँ जाएगा, फिर वहाँ से खुल कर आएगा, उसमें काफ़ी डिले भी होता है, है ना। तो यहाँ काफ़ी हद तक अगर अपने कंट्री के अंदर चीज़ें रहेंगी, आपको बताऊँ इन चीज़ों को ही लेकर आगे चलकर हम लोग एक बात करने वाले हैं डेटा लोकलाइजेशन के बारे में भी। डेटा लोकलाइजेशन भी काफ़ी हद तक इनसे मिलता जुलता है, लेकिन यहाँ पर हम IXP की बात जो कर रहे हैं वो भारत की कर रहे हैं। डेटा लोकलाइजेशन में जो हमारा डेटा होता है इंटरनेट पे जो जो डेटा स्टोर होता है वो जो हमारे सर्वर के बाहर है दूसरे विदेशों में, उनको देश के अंदर बनाने की बात कर रहे हैं। तो कुछ ऐसा ही आपको NIXI भी पूरी तरह से भरपूर कोशिश कर रहा है। NIXI आपको इंटरनेट को लेकर कर रहा है, यहाँ पर आपको किसी सर्वर के अंदर किसी डेटा की बात नहीं कर रहा है। तो इंटरनेट का डेटा आपको कम से कम खर्च होना, बैंडविड्थ जैसी सुविधाएं आपको बेटर तरीके से यूज़ करना, इंटरनेट विदाउट विदाउट रेस्ट्रिक्शन आपको हो जाए, है ना, और यहाँ पे डोमेन नेम वगैरह के आपके लैंग्वेजेस में रजिस्टर्ड हो जाए, इस तरह की सारी की सारी सुविधाएं NIXI देता है। तो NIXI भारत के अंदर इन भारत के अंदर आपको बताऊँ एक नेशनल internet exchange है जो पूरी तरह से काम करता है, और इसकी आवश्यकता क्यों थी आप अच्छी तरह जानते हैं। अब आपको लिए चलता हूं NIXI अभी और किस तरह के काम भविष्य में करने जा रहा है। देखिए, जब हम इंटरनेट की बात करते हैं तो इंटरनेट के लिए आपको बताऊं दुनिया में लगभग लगभग 95% जो इंटरनेट होता है वो ऑप्टिकल फाइबर से चल रहा है। याद रखिएगा, लगभग 95% इंटरनेट ऑप्टिकल फाइबर प्रकाश तंतु से चल रहा है। लगभग 5% या उससे कम ही इंटरनेट ऐसा है जो सैटेलाइट्स के द्वारा चल रहा है। आजकल सैटेलाइट्स को लेकर बहुत सारी बातें हो रही हैं, जैसे स्टारलिंक प्रोजेक्ट, फिर यहाँ जियो कंपनी काफ़ी चीज़ों की बात कर रहा है। मैं वही बात कर रहा हूँ कि इंटरनेट जो ऑप्टिकल फाइबर के द्वारा चल रहा है वहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट तरह की कंपनियाँ होती हैं जिनको हम कहते हैं tier one company, tier two company और टायर थ्री कंपनी। ये वही कंपनी होती हैं जो समुद्रों में केबल बिछाती हैं। टायर वन पूरी तरह से हर जगह पे समुद्रों में केबल बिछाती हैं। टायर टू जो होती हैं वो समुद्रों में केबल को लेकर फिर कंटिनेंट के अंदर आती हैं, महाद्वीप के अंदर आती हैं, प्रायद्वीप के अंदर आती हैं, और उसके बाद महाद्वीप के अंदर आने के बाद आपके घरों तक पहुंचाने के लिए टायर थ्री कंपनी होती है। तो सुनने में ये यार आपको बताऊं कि अब NIXI जो है बहुत ही जल्दी इंटरनेट एक्सचेंजेस वगैरह को टायर टू और टायर थ्री सिटीज से भविष्य में जोड़ने की बात कर रहा है। तो आपके लिए इंटरनेट एक्सेस कर पाना और अच्छी गुणवत्ता का इंटरनेट एक्सेस कर पाना भारतीय भारतीय तकनीकी के माध्यम से काफ़ी बेहतर होने वाला है।
ओके, तो यहाँ पर जो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स हैं वो NIXI को invited are invited by NIXI है ना। बहुत सारे इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर हैं जो NIXI उनको इनवाइट कर रहा है उनकी, और सही बताऊं तो यहाँ पर काफ़ी हद तक डिफरेंट तरह के डोमेस्टिक इंटरनेट इकोसिस्टम्स वगैरह को काफ़ी हद तक बेहतर करने का प्रयास हो रहा है। तो यहाँ पर आप सबके लिए एक अच्छा भविष्य है NIXI को लेकर, और NIXI पर एक अच्छा क्वेश्चन आपके पेपर में बन सकता है, एक्चुअल में NIXI क्या है। तो I am expecting this question for your coming है, बट ये आपके पेपर में सिर्फ और सिर्फ होगा प्रश्न तो प्रारंभिक परीक्षा को लेकर होगा। तो उम्मीद करता हूँ ये सारे के सारे लेसन आपको अच्छी तरीके से आगे होंगे। मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश की है। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है जहाँ पर आप मेरे सारे के सारे पीडीएफ ले सकते हैं। Unacademy के प्रोफाइल पर आपको मेरी क्लासेस उपलब्ध हैं और RAVIUPSC के कोड पर आपको जब भी कोई कोर्स ज्वाइन करते हैं Unacademy पर तो दस प्रतिशत तक अतिरिक्त छूट मिल जाती है। Why Unacademy is the best option, यहाँ पर आपको फ्लेक्सिबिलिटी ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पर आप ट्यूटर के साथ आसानी से कनेक्ट हो सकते हैं, लाइव मेंटरशिप मिल सकती है, फ्लेक्सिबिलिटी कोर्सेज आपको मिल जाते हैं, एजुकेटर्स की फ्लेक्सिबिलिटीज मिल जाती हैं। एक सौ अठहत्तर से अधिक टॉपर हैं दो हज़ार इक्कीस तक कहीं ना कहीं Unacademy की हेल्प से सेलेक्ट हो चुके हैं। जीरो परसेंट ई एम आई पर Unacademy आपको लोन फैसिलिटी भी देता है। अगर आपको किसी तरह का फाइनेंशियल क्रंच है तो बीस परसेंट तक छूट अभी आपको दी जा रही है। लीजेंड विजडम सीरीज जो road to L B S N है कर कर आपको एक नया ऑप्शन, एक नई प्लेटफॉर्म है, एक नया जो Unacademy आपको दे रहा है, जहाँ पर आपको काफ़ी हद तक आपकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट होने में, आपकी आंसर राइटिंग में, आपकी प्रिपरेशन में हेल्प मिलने वाली है। इसे भी आप ज्वाइन करना मत भूलें, आप सबके लिए एक अच्छा विकल्प है। मेरे जो कोर्सेज हैं science टेक एंड एनवायरनमेंट के लगातार Unacademy पर चल रहे हैं। आप इनको ज्वाइन करने के लिए प्लस कोर्स पे मुझे सुन सकते हैं। जब भी आप कोर्स को ज्वाइन करें RAVIUPSC कोड को यूज़ करें। अंत में इतना ही बोलूँगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलेगा, पीडीएफ को टेलीग्राम ग्रुप से ले लीजिएगा और हाँ, इस बेल आइकॉन को बजाना मत भूलेगा वीडियो के नए अपडेट्स के लिए। तो अगले लेसन में आपके साथ फिर मुलाकात होगी, तब तक अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, खुश रहें, मस्त रहें। जय हिंद।